असलाम लेकूम मैं हूँ साधिया उजयर वेलकम बैक टू साधिया उजयर's किचन आज आपके साथ मैं एक कुईक और हेल्दी रेसिपी शेयर कर रही हूँ जोके ब्रिकफास्ट और स्पेशली बच्चों के लंच बॉक्स के लिए एक बेस्ट आप्शन है बहुत ही छेटपर्ट और कुईक सी ये रेसिपी तयार भी हो चाएगी और साधी साथ बचे और बड़े दोनों ही इसको पसंद भी करेंगे तो चलिए जिल्दी से रेसिपी स्टार्ट करेंगे बिसमिल्लाहरमान रराहीम तो यहाँ पर हम बाइट ब्राउन ले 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 या जो भी ब्रेड आप इस्तेमाल करते हैं आप ले सकते हैं तो अब ब्रेड स्लाइस की इस तरह से सेंटर से कटिंग कर लेंगे इस रेसिपी के लिए हमें 3-4 ब्रेड स्लाइस की जरूरत होगी यहाँ पर ingredients की जो quantity मैं आपके साथ share कर रही हूँ उसमें 3-4 bread slices easily तयार हो जाएंगे तो यह देखें, same इसी तरह से हमें जितने भी bread slices की जरुरत है उन सबी की हम इसी तरह से cutting करेंगे और next अब हम एक bowl में लेंगे 2 अंडे इसमें शामिल करेंगे 1 खाने का चम्मच दूद, 1-1.5 खाने का चम्मच या हस्पिजाई का चीनी और एक चुथाई टीस्पून डालेंगे इसमें दाचीनी का powder अगर आप बचों के लिए बना रहे हैं और बचों को दाचीनी का टेस्ट पसंद नहीं हैं ओइल की जगा पर आप चाहें तो मक्षन या घी का इस्तमाल भी कर सकते हैं जो भी आप इस्तमाल करते हैं अब सबसे पहले तवे पर इस तरह से ब्रेट का ये किनारा रखेंगे जिसकी हमने कटिंग की थी और जो center में जगा खाली है इसमें इस तरह से केले की ये slices रखेंगे इस तरह से बच्चे बिना तंग कि ये बहुत ही आसानी के साथ fruits खा लेते हैं केले की जगा पर यहां आप चाहें तो save का इस्तमाल भी कर सकते हैं केले के उपर अब हम इस तरह से थोड़ा सा अंडे वाला mixer डाल देंगे जो हमने तयार किया था इसके बाद इसके उपर cheese slice रखेंगे इसके बाद bread का जो center का part है उससे इसको cover कर देंगे cheese slice तो बच्चों का बहुत ही favorite होता है mozzarella ये cheddar आप किसी का भी इस्तमाल कर सकते हैं यहाँ पर मैंने mozzarella चीज का इस्तमाल किया है यह देखें कितना अच्छा सा इसके उपर golden color आ गया है अब दूसी side से भी तवे पर हलका सा oil लगाते हुए इसको golden होने तक पका लेंगे तो लीजिए जटबट से एक बहुत ही healthy और मज़ेदार सब breakfast अयार है जो कि यकीना सभी को बहुत पसंद आएगा इसलिए आपने इसको जरूर ट्राइ करना है ट्राइ करें तो अपना feedback कमेंट सेक्शन में जरूर मेरे साथ share कीजेगा इसी के साथ साथ वीडियो को like भी जरूर कीजेगा अपनी family और friends में इस वीडियो को share भी कीजेगा चैनल पर नए है तो subscribe करके notification जरूर on कर लीजेगा तकि मेरी नहीं आने वाली कोई पी recipe वीडियो आप से मिसना हो अपना बहुत सा ख्याल रखेगा दो आम याद रखेगा Thank you for watching Allah Hafiz